अजमेर में मौजूद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की दरगाह में हिंदू शिव मंदिर होने के दावे का वाद बुधवार को न्यायालय ने स्वीकार करते हुए पक्षकारों को नोटिस जारी करने का आदेश दिया है। दिल्ली निवासी हिंदू सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष वादी विष्णु गुप्ता ने विभिन्न साक्ष्य के आधार पर Ajmer Dargah में संकट मोचन महादेव मंदिर होने का दावा पेश किया है। बता दें कि इस मामले से पहले Sambhal में स्थित Jama masjid को लेकर भी काफी विवाद हुआ, फायरिंग भी हुई, चार या पांच युवाओं की जान भी चली गई। लेकिन अब फिर से एक बार और अजमेर शरीफ दरगाह को लेकर हिंदू पक्ष ने याचिका दायर की है, जिस पे 20 दिसंबर को न्यायालय द्वारा सुनवाई की जाएगी। अजमेर शरीफ दरगाह मामले पर एआईएमआईएम सांसद Asaduddin Owaisi ने कहा, दरगाह पिछले 800 सालों से यही है। नेहरू से लेकर सभी प्रधानमंत्री दरगाह पर चादर भेजते हैं। BJP RSS ने मस्जिदों और दरगाहों को लेकर इतनी नफरत क्यों फैलाई है? निचली अदालतें प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट पर सुनवाई क्यों नहीं कर रही हैं? इस तरह कानून का शासन और लोकतंत्र कहाँ जाएगा? यह देश के हित में नहीं है। पीएम मोदी और RSS का शासन देश में कानून के शासन को कमजोर कर रहा है। यह सब BJP RSS के निर्देश पर किया जा रहा है। ओवैसी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा कि उन्नीस सौ इक्यानवे का कानून साफ कहता है कि किसी भी इबादतगाह की मजहबी पहचान को बदला नहीं जा सकता। न अदालत में इन मामलों की सुनवाई होगी। ये अदालतों का कानून फर्ज है कि वे उन्नीस सौ इक्यानवे एक्ट को अमल में लाए। बहुत ही अफसोस की बात है कि हिंदुत्व तंजीमों का एजेंडा पूरा करने के लिए कानून और संविधान की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और Narendra Modi चुपचाप देख रहे हैं। इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमारे साथ जरूर साझा करें।